दोस्तों, tata steel की बात करें तो स्टॉक के अंदर फ्राइडे को काफ़ी अच्छी तेज़ी देखने को मिली है। अब tata steel के लिए जो प्रॉब्लम आई थी पिछले दिनों, वो थी सुप्रीम कोर्ट का फैसला, जिसमें कहा गया कि जितनी भी स्टेट है उनको माइनिंग का जो पैसा उनका बनता है वो देना ही होगा। यानी ये काफ़ी बड़ी रकम है पिछले कई सालों की जो tata steel जैसी दूसरी माइनिंग कंपनियों को चुकाना होगा और इसने एक माहौल बिगाड़ा। लेकिन क्या आने वाले समय इससे और प्रॉब्लम हो सकती है कंपनी को, या फिर जो खराब होना था वो हो चुका है और यहाँ से एक अच्छी तेज़ी की संभावना बनेगी। मार्केट एक्सपर्ट का क्या कहना है tata steel को लेकर? tata steel का स्टॉक अभी भी बहुत ज़्यादा अंडर वैल्यू दिख रहा है। 184 की इसने हाई बनाई थी, उसके बाद में काफ़ी ज़्यादा करेक्ट हो चुका है। इस समय 150 के नीचे मिल रहा है। क्या इन्वेस्टमेंट करना चाहिए? बड़े फंड हाउस का रुझान कैसा स्टॉक को लेकर समझने की कोशिश करेंगे इस वीडियो के माध्यम से। लेकिन फ्रेंड, उससे पहले अगर आप पहली बार हमारे चैनल पे आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, एक बेल आइकॉन दबा दीजिए ताकि जब भी नया वीडियो बने पहला नोटिफिकेशन आपको मिले। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर कीजिए। चलो फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं हूं आपका दोस्त एस बी दवे और हमारे अपने चैनल online kamai में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो सबसे पहले फ्राइडे के कारोबार की बात कर ले। स्टॉक की शुरुआत पॉजिटिव हुई 148 पर, क्लोजिंग थी बुधवार की 146 के आसपास। इंट्राडे में 146 का लो भी बना, यानी बुधवार के लेवल तक गया, लेकिन निचले लेवल से काफ़ी अच्छी खरीदारी लौट के आई और इस वजह से 150 का इसने हाई बनाया, काफ़ी अच्छी दौड़ लगाई। अंत में क्लोजिंग 149 के आसपास रही है, जहाँ पे 2.28% की काफ़ी अच्छी तेज़ी देखने को मिली। अब इसकी परफॉर्मेंस देखें तो ये ऑलरेडी बहुत ज़्यादा करेक्ट हो चुका है। एक अगस्त को इस महीने की शुरुआत में 168 का इसने हाई बनाया था और आप देख सकते हो उसी दिन क्लोजिंग 163 पर हुई थी गिरावट के साथ, यानी एक अगस्त को ही इसमें प्रॉफिट बुकिंग आ गई थी बड़ी तेज़ी के बाद। उसके बाद लगातार तीन दिन तक स्टॉक गिरा, पाँच अगस्त तक ये 149 के आसपास आ गया। फिर इसके अंदर दो दिन और तेज़ी बनी, छः अगस्त और सात अगस्त को स्टॉक फिर से 153 के आसपास आ गया, लेकिन तेज़ी रह नहीं पाई। आठ अगस्त को स्टॉक फिर से 150 पे आया गिरावट के साथ में, फिर दो दिन तेज़ी बनी, नौ और बारह अगस्त को स्टॉक फिर एक सौ बावन तक पहुंच गया। उसके बाद अगर आप देखें तो तेरह अगस्त को इसके अंदर फिर गिरावट स्टॉक आ गया 148 के आसपास और चौदह अगस्त को गिरते हुए 146 के आसपास पहुंच गया, लेकिन सोलह अगस्त को स्टॉक फिर से डेढ़ सौ के आसपास पहुंच गया। इससे क्लियरली समझ में आ रहा है कि स्टॉक डेढ़ सौ के नीचे नहीं जा रहा है, जैसे ही जाता है फिर एक बाउंस बैक दे रहा है। तो अब यहाँ से एक तेज़ी की संभावना बनेगी क्योंकि करेक्शन भी बहुत ज़्यादा हो चुका है। तो यहाँ पे सबसे जो बड़ी बात है कि 25 जुलाई को अगर आप देखें तो जो डिसीजन दिया गया नौ जजों का सुप्रीम कोर्ट की तरफ से कि राज्य सरकारें हैं वो टैक्स वसूल कर सकती है माइनिंग का, उनका अधिकार है, वो उनसे टैक्स ले सकती है। और पिछले कई सालों का यानी एक अप्रैल 2005 से जो बकाया वो सारा का सारा टैक्स जो है चुकाना होगा राज्य सरकारों को। तो ये एक बड़ी खबर है जो इनके लिए नुकसानदायक है क्योंकि भारी भरकम पैसे चुकाने होंगे।
tata steel को भी। लेकिन देख सकते हो कि वेल्थ मिल सिक्योरिटीज़ के क्रांति बैठनी का कहना है कि ये जो मामला है ये बहुत लंबा चल रहा था और कंपनियों को पता था कि फैसला उनके खिलाफ आएगा, ऐसी संभावना पूरी बनी हुई थी, तो इसीलिए लगभग सभी कंपनियों ने अपने इसके लिए प्रोविज़न रखा हुआ है। तो कोई अब इस समय झटका लगने की संभावना नहीं है, ऑलरेडी इसके लिए प्रोविज़न रखा हुआ है, तो वो जो प्रोविज़न है उसके माध्यम से वो सारा का सारा जो टैक्स की जो बकाया रकम है उसको चुका दी जाएगी स्टेट गवर्नमेंट को। तो कुल मिला के इससे ज़्यादा फर्क नहीं पड़ेगा, ये क्रांति बैठनी का कहना है। दूसरी तरफ अगर आप देखें तो यहाँ पे रेलिगेयर ब्रोकिंग के रवि सिंह का भी कहना है कि ये जो फैसला आया माइनिंग का जो सेक्टर का जो फैसला जो इन स्टील कंपनियों के खिलाफ आया या फिर दूसरी जो माइनिंग करने वाली कंपनियों के खिलाफ आया, राज्य सरकार के फेवर में आया, लेकिन इसका जो असर था वो ऑलरेडी हो चुका है। इसके अंदर जो इसका नुकसान होना वो नुकसान भी हो चुका है। एक तरह से ये डिप में खरीदारी का मौका निकल का है। तो जो कंपनियां इस समय इसके लिए इफेक्ट हुआ उन कंपनियों को, उसका प्राइस के अंदर हमने असर देखने को मिला, उनकी प्राइस काफ़ी नीचे आई। तो एक तरह से ये अच्छी अपॉर्चुनिटी डिप में खरीदारी का मौका मिला, इसकी वजह से इन्वेस्टमेंट किया जा सकता है इस लेवल पे। अब यहाँ पे देख सकते हो कि tata steel को लेकर यहाँ पे मेहता इक्विटीज़ के रियांक अरोरा ने खरीदारी की सलाह दी है। यहाँ पे उन्होंने देख सकते हो इसका जो टारगेट सेट किया है 157 का, 149 के आसपास खरीदारी करनी चाहिए। स्टॉप लॉस आपको 145 का लगा लेना चाहिए। और आप ये देख ही सकते हो कि स्टॉक इतना नीचे जाने की संभावना नहीं है। एक सौ उनपचास से स्टॉक बाउंस बैक दे रहा, दो चार दिन से हमने देखा है लगातार। तो अभी जो इस समय जो सिग्नल बने हुए हैं वो यहाँ पे इसको एक सौ सत्तावन तक लेके जाता हुआ दिखाई दे सकता है और इसीलिए रियांक अरोरा ने यहाँ पे खरीदारी की सलाह दी है। तो यहाँ पे tata steel देखें तो माइनिंग का बिजनेस करते हैं, इसमें कोल माइनिंग है, इसके अलावा आयरन माइनिंग और दूसरे बहुत सारे बिजनेस के अलावा कंपनी फिनिश प्रोडक्ट बनाती है और annual crude steel production capacity की 35 एम टी पी ए की है, जो काफ़ी बड़ी है। यहाँ पे जेफरीज बहुत ज़्यादा बुलिश है tata steel को लेकर, उन्होंने इसका टारगेट 200 रुपीज़ का दिया है, यानी करंट लेवल से 36% की तेज़ी देखने को मिल सकती है। ब्रोकरेज फर्म का कहना है कि कंपनी का जो इस समय जो देख दो टोटल इन्फ्यूज 2.1 बिलियन डॉलर के आसपास ओवरसीज मार्केट में, और देख सकते हो कंपनी अपने डेट को रीफाइनेंस कर रही है, यूके गवर्नमेंट का उनको सपोर्ट मिला है। जेफरीज का कहना है कि आने वाले समय tata steel जो अपनी कैपेसिटी को एक्सपांड करके 5 मिलियन टन पर एनुअल के हिसाब से करने जा रहे हैं, तो इससे आने वाले समय कंपनी का सी ए जी आर ग्रोथ में अच्छी खासी वॉल्यूम वृद्धि देखने को मिल सकती है। ब्रोकरेज फर्म का कहना है कि इसका जो वॉल्यूम है वो फाइनेंशियल 2026 में 16% की वृद्धि देखा सकता है, जो आने वाले समय जो वीकनेस थी उसमें कमी आ सकती है। तो कुल मिला के जेफरीज इस समय बहुत ज़्यादा बुलिश है tata steel को लेकर। यहाँ पे tata steel ने कुल अपना गोल सेट कर दिया है 40 मिलियन टन पर एनुअल की कैपेसिटी पाने का 2030 तक के लिए। इससे आप क्लियरली समझ सकते हो कि कंपनी आने वाले समय तेज़ी से अपने कारोबार को बढ़ाएगी और ऑलरेडी इन्होंने अपना मर्जर कर लिया है अपनी सारी सब्सिडीज़ का, जिससे खर्च में काफ़ी कटौती आई है।
इसके अलावा देखें तो कंपनी ने यहाँ पे देखो कि डेट सिक्योरिटीज़ के माध्यम से थ्री थाउजेंड करोड़ रुपीज़ का फंड रेज किया है। तो प्राइवेट प्लेसमेंट के माध्यम से जो फंड रेज किया है इसका इस्तेमाल अपने बिजनेस को बढ़ाने में करेंगे। तो इससे आप समझ नहीं सकते हो कि tata steel आने वाले समय बेहतर परिणाम आपको देता हुआ दिखाई दे सकता है। अब इसके एक बार फंडामेंटल भी देख लेते हैं। तो इस समय market cap one lakh eighty six thousand six hundred fifty four crore के आसपास है, जो इंडिया की इसको दूसरी सबसे बड़ी स्टील कंपनी बनाता है। करंट प्राइस की वन हंड्रेड फिफ्टी के पास है, लो वन हंड्रेड फोर्टीन के आसपास है, लेकिन हाई वन हंड्रेड एट्टी फाइव का। तो स्टॉक अपने फिफ्टी टू वीक के लो और हाई के बीच में आपको लगभग दिखाई देगा। स्टॉक का पी वन हंड्रेड सिक्सटीन के आसपास है। इसकी बुक वैल्यू 73.70 की है, यानी अपनी बुक वैल्यू से लगभग आपको डबल प्राइस पे इस समय दिखाई दे रहा है, जो कोई बड़ी बात नहीं है। 2.41% का कंपनी ने डिविडेंड पे आउट भी किया, यानी आपको अपने प्रॉफिट में हिस्सेदार बनाया। R O C seven point zero two percent है, जो काफ़ी ठीक है। R O E six point five five percent है और इसकी फेस वैल्यू वन रुपीज़ है। आपको पता ही होगा कि पिछले दो साल पहले वन थाउजेंड के आसपास शेयर पहुंच गया, उसके बाद में इसकी दस रुपये की फेस वैल्यू को एक रुपये में बदला गया, शेयर की प्राइस सौ रुपये के आसपास आ गई। अब यहाँ पे शेयर होल्डिंग पैटर्न को देखें तो प्रमोटर ने अपनी होल्डिंग दिसंबर के मुकाबले कुछ ट्रिम की थी मार्च में, thirty three point seven zero percent holding थी दिसंबर, जो मार्च में thirty three point one nine percent फिलहाल अनचेंज है जून में। एफ आई की बात करें तो उनकी होल्डिंग यहाँ पे देखो कि दिसंबर में ट्वेंटी पॉइंट जीरो परसेंट थी, जो मार्च में घट के nineteen point six one percent हो चुकी थी, लेकिन इस बार जून में nineteen point six eight percent हो चुकी है। यानी जो फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टर है उन्होंने जून महीने में अपनी होल्डिंग को बढ़ा के nineteen point six eight percent कर लिया, जो बहुत ही अच्छी बात है। एफ आई इस स्टॉक में इस समय जम के खरीदारी कर रहे हैं, लेकिन डी I ने अपनी होल्डिंग ट्रिम की है। आप देखो कि twenty three point one five percent holding थी दिसंबर, जो मार्च में बढ़ा के उन्होंने twenty three point five one percent किया था, लेकिन फिलहाल twenty three point three three percent है। तो इंडिया के जो बड़े फंड हाउस उन्होंने थोड़ा सा अपना निवेश बेचा है, लेकिन यहाँ पे गवर्नमेंट ने अपनी होल्डिंग को बढ़ा दिया है। देख सकते हो कि point one six percent holding थी मार्च में, जो पॉइंट वन एट परसेंट हो गई है, यानी गवर्नमेंट की तरफ से ये एक बड़ा पॉजिटिव स्टेप उठाया गया, सरकार ने अपनी होल्डिंग को बढ़ाया। जनरल पब्लिक की बात, उनकी भी होल्डिंग बढ़ी है। देख सकते हो कि यहाँ पे twenty three point five two percent holding थी मार्च में, जो twenty three point six zero percent हो गई है। कुल मिला के काफ़ी सारी संभावना पॉजिटिव दिख रही है। एक बार पिवोट लेवल को भी चेक कर लेते हैं। तो यहाँ से अगर गिरावट होती है तो वन हंड्रेड फोर्टी नाइन का पहला सपोर्ट है। अब ये इसके आसपास स्टॉक है, ये सपोर्ट टूटा तो वन हंड्रेड फोर्टी सिक्स तक स्टॉक जाता हुआ दिखाई देगा। ये सपोर्ट भी टूटा तो फिर वन हंड्रेड फोर्टी तक जाने की संभावना बन जाएगी। पॉजिटिव माहौल बना तो आप देख सकते हो कि वन हंड्रेड फिफ्टी फोर का फर्स्ट रजिस्टेंस है इसका, ये रजिस्टेंस पार कर लिया तो वन हंड्रेड फिफ्टी सेवन तक स्टॉक जाता हुआ दिखाई देगा। तीसरा जो रजिस्टेंस बन के निकल के आ रहा है वो वन हंड्रेड फिफ्टी नाइन के आसपास है, यानी एक अच्छी तेजी बन सकती है, स्टॉक फिर से एक सौ साठ को पार कर सकता है। ऐसे में निवेश का मौका बनता है tata steel में। लेकिन फ्रेंड, कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर्स बढ़ ले ले या अपना खुद का रिसर्च करें, क्योंकि मैंने वीडियो आपके एजुकेशनल पर्पज़ के लिए ही बनाया। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you friends.